Hello everyone, IITian trader family में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं अट्ठाईस August के लिए बेस्ट फाइव स्टॉक्स की लिस्ट, जिनके अंदर आप इंट्राडे का ट्रेड प्लान कर सकते हो। मैं सेबी रजिस्टर्ड एडवाइजर नहीं हूं, तो आपको खुद से रिसर्च करनी है और फिर ही ट्रेड में एंट्री लेनी है। मैं तो आपको यहाँ पे जो लेवल है कि एंट्री कहाँ पे करनी है, टारगेट क्या होने वाला है और स्टॉप लॉस क्या होने वाला है, वो मेरी तरफ से बताऊंगा, लेकिन आपको खुद से रिसर्च करनी है और फिर ही आपको ट्रेड लेना है। अब चलते हैं, आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो और साथ में बेल आइकन का बटन भी प्रेस कर दो। टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, उसको भी आप जाकर के ज्वाइन कर लेना, क्योंकि वहां पे आपको सभी प्रकार की अपडेट मिलती है और साथ में आप हमसे वहां पे सवाल पूछ सकते हो, अपने ट्रेड के बारे में डिस्कस कर सकते हो। लिंक डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, जाकर के ज्वाइन कीजिएगा। डीमैट अकाउंट आपके पास नहीं है तो आप बिल्कुल फ्री में हमारे अंडर में डीमैट अकाउंट भी ओपन कर सकते हो, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां से जाकर के आप डीमैट अकाउंट ओपन कीजिए। ठीक है, अगर आप हमें सपोर्ट करना चाहते हो, अगर आप हमारी फैमिली मेंबर के जैसे रहना चाहते हो तो सपोर्ट कीजिए। ठीक है, अब यहाँ पे जो जो स्टॉक्स हैं वो मैं आपको बताना चाहूँगा कि बहुत मेहनत करके स्टॉक्स हैं वो निकाले जाते हैं और हर दिन आपको मॉर्निंग के अंदर सिक्स ओ क्लॉक के ऊपर ये स्टॉक्स हैं वो आपको दिए जाते हैं। मैं आपको बताना चाहूँगा कि फाइव फाइव हंड्रेड स्टॉक्स की लिस्ट हमारे पास बनी हुई है, उनके अंदर से ये फिल्टर होकर के हम निकालते हैं पूरे स्टॉक्स को चेक करके, तब ये स्टॉक बेस्ट होते हैं, तभी आपके सामने आते हैं। तो मेहनत के लिए ये वीडियो को लाइक कीजिए और आप हमारे अंडर में डीमैट अकाउंट ओपन कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो पहला जो स्टॉक हमने चुना है वो है torrent power. इसके अंदर देखोगे तो यहाँ पे आप देखो कि काफी अच्छी एक कंसोलिडेशन किया है इसने, ठीक है, और पावर सेक्टर है वो बज के अंदर है। तो यहाँ पे भी देखो कि ये हमने एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ की है और यहाँ पे ये ट्रेंड लाइन हम ड्रॉ करते हैं, तो यहाँ पे आप देखोगे कि ये जो यहाँ पे ब्रेकआउट निकलता है तो इसके अंदर आप क्या करोगे, इसके अंदर आप बाइंग का ट्रेड लेना है। लेवल मैं आपको बता देता हूँ, सिक्स सेवेंटी के ऊपर निकल जाता है तो आपको यहाँ पे बाइंग साइड में जाना है। ठीक है, बाइंग साइड में जाते हो तो सिक्स सेवेंटी एट का यहाँ पे पहला टारगेट रखना है, सिक्स एटी फोर का दूसरा टारगेट रखना है और सिक्स सिक्सटी टू के ऊपर स्टॉप लॉस लगा के रखना है। तो ये हो गया हमारा फर्स्ट नंबर का स्टॉक। इसके बाद में जो स्टॉक हमने चुना है वो है ib real estate. ठीक है, ib real estate के अंदर देखोगे तो यहाँ पे इसके अंदर भी बहुत अच्छी चाल आ रखी है। ये गिरा था खूब पहले, लेकिन उसके बाद में देखो कि ये एक इसने क्या बना रखा है, एक चार्ट पैटर्न बनाया हुआ है, कितना अच्छा वाला चार्ट पैटर्न है। आप यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कि इसका ब्रेकआउट ऊपर के साइड में यहाँ पे लगभग हो चुका है। ठीक है, अब यहाँ पे आप देखोगे कि ये अगर इसके हाई को निकाल देता है तो हमें इसके अंदर क्या करना है, इसके अंदर आप स्विंग ट्रेड भी ले सकते हो ऊपर के टारगेट के लिए, लेकिन इंट्राडे का ट्रेड है वो आपको बहत्तर के ऊपर लेना है। इसका जो पहला टारगेट होगा चौहत्तर का होगा और छिहत्तर का दूसरा टारगेट होने वाला है। सेवेंटी पॉइंट फाइव के ऊपर आपको स्टॉप लॉस लगा के रखना है। तो ये हो गया हमारा सेकंड नंबर का स्टॉक ib real estate. इसके बाद में जो जो नेक्स्ट स्टॉक है वो है दालमिया भारत। दालमिया भारत के अंदर भी देखोगे तो यहाँ पे इसने क्या कर रखा है, ये हमारी जो ट्रेंड लाइन है इसको आप ध्यान से देखिए। इस ट्रेंड लाइन के पास में एक बार, दो बार, तीन बार और चौथी बार यहाँ पे एक कंसोलिडेशन दिया है। जब जब इस ट्रेंड लाइन के पास में आता है तो ये सपोर्ट लेकर के ऊपर जाता है। तो आपको एक तो ट्रेंड लाइन का सपोर्ट है, दूसरा हमारी हॉरिजॉन्टल लाइन का सपोर्ट जोन है, तीसरा यहाँ पे आप देखोगे कि ये इसने ऊपर से गिरा, ऊपर गया, फिर नीचे आया, फिर ऊपर गया है, ठीक है। तो यहाँ पे डबल बॉटम क्रिएट कर चुका है, ध्यान रखिएगा डबल बॉटम क्रिएट कर चुका है। तो ये अब हाई निकलता है तो आपको इसके अंदर एंट्री कर सकते हो स्विंग ट्रेड के लिए भी और जो इंट्राडे ट्रेड है उसके लिए भी। तो two one sorry two zero one five के ऊपर आपको एंट्री करनी है, टू जीरो फोर जीरो के ऊपर पहला टारगेट रखना है, टू जीरो फाइव जीरो के और आप फाइव जीरो के ऊपर आपको यहाँ पे सेकंड टारगेट रखना है, वन नाइन नाइन एट के ऊपर आपको यहाँ पे स्टॉप लॉस लगा के रखना है। तो ये हो गया हमारा थर्ड नंबर का स्टॉक। इसके बाद में जो फोर्थ नंबर का स्टॉक है वो है K N R construction. K N R construction के अंदर देखोगे तो यहाँ पे मैं थोड़ा चार्ट को बड़ा करके दिखाना चाहूंगा कि ये जो चार्ट पैटर्न बना हुआ था यहाँ पे इसने नीचे के साइड से एक बार, दो बार और इसी जोन के अंदर ये आकर के सपोर्ट लेता है। अपर साइड में ये वाली जो ट्रेंड लाइन है इसको आप ध्यान से देखिए कि इस ट्रेंड लाइन की तरफ ये जाता है तो रेजिस्टेंस लेता है। अब ये यहाँ पे देखो कि छोटे टाइम यानी छोटा एक चार्ट पैटर्न था उसका ब्रेकआउट दिया, इस रेंज को ब्रेकआउट दिया, इसका रिटेस्टिंग के जैसे हुआ और ग्रीन कैंडल बनी है, तो यहाँ से अपर साइड में ये जो ट्रेंड लाइन है उसकी तरफ जा सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको टू सिक्सटी नाइन के ऊपर एंट्री कर लेनी है। टू सेवेंटी टू पहला टारगेट होने वाला है, टू सेवेंटी फोर दूसरा टारगेट होने वाला है, टू सिक्सटी सिक्स के ऊपर आपको स्टॉप लॉस लगा के रखना है। तो ये हो गया हमारा फोर्थ नंबर का स्टॉक। इसके बाद में जो लास्ट नंबर का जो स्टॉक है इंट्राडे के लिए वो है बजाज फिनसर्व, ठीक है। बजाज फिनसर्व के अंदर भी देखोगे तो यहाँ पे अच्छी चाल आई थी, रेजिस्टेंस जोन था, रेजिस्टेंस लिया, नीचे आया, नीचे आने के बाद में देखोगे कि एक लो ये बनाया था, एक सेकंड लो ये बनाया, ठीक है। लेकिन आर एस आई ने कोई लो नहीं बनाया है, डाइवर्जेंस है, और उसका ही आप देखोगे कि यहाँ पे इसने का, काफी अच्छी कंसोलिडेशन देकर के अच्छी वाली ग्रीन कैंडल अपर साइड में ब्रेकआउट के लिए बनाई है। तो यहाँ पे भी आप इंट्राडे के अंदर डे हाई निकलता है वन फाइव वन जीरो का, तो आपको एंट्री कर लेनी है और यहाँ पे वन फाइव थ्री जीरो का पहला टारगेट रखना है, वन फाइव फोर जीरो का पहला, दूसरा टारगेट रखना है और वन फोर नाइन नाइन का आपको स्टॉप लॉस लगा के रखना है। तो ये हो गया हमारा आज के इंट्राडे के बेस्ट फाइव स्टॉक्स की लिस्ट का वीडियो। और इन वीडियोस के ये जो वीडियो हैं एवरीडे मॉर्निंग में आ जाते हैं, तो ये वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और डीमैट अकाउंट आपके पास नहीं है तो आप बिल्कुल फ्री में हमारे अंडर में डीमैट अकाउंट ओपन कर सकते हो, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.